हेलो फ्रेंड्स, वेलकम. मैं हूं अकरम शाह और आप देख रहे हैं modular woodworking and fabrication. Friends, आज के वीडियो में हम एक बहुत ज़बरदस्त मशीन का रिव्यू करने वाले हैं जो कि है एयर कंप्रेसर, जो कि पेंट और पॉलिश के काम आता है और टायर इन्फ्लेटर भी है ये। तो जो भी भाई नया कंप्रेसर परचेज़ करना चाहते हैं या सोच रहे हैं कि कौन सा कंप्रेसर लें, तो फ्रेंड्स बने रहिए आप हमारे साथ इस वीडियो में और मैं आपको सारी जानकारी दूंगा इस कंप्रेसर के बारे में। ये हमने अभी-अभी परचेज़ किया है। जैसा कि आप ये बॉक्स पे देख रहे हैं, Italy tech air marshal air compressor और इसका मॉडल नंबर है Z A two five five zero A. और इसके बारे में पूरी जानकारी दी जाएगी आपको कि ये हमने कितने का परचेज़ किया है और क्या-क्या इसके साथ में टूल्स इसके बॉक्स में इनबिल्ट हैं फ्रेंड्स, और जो भी इसके फीचर्स होंगे पूरी जानकारी मैं आपको दूंगा आज के इस वीडियो में। आप बने रहिएगा बस लास्ट तक। और आपसे आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आप पहली बार चैनल पर आ रहे हैं तो modular woodworking and fabrication को सब्सक्राइब कर दें फ्रेंड्स, क्योंकि मैं इसी तरह के वीडियोस हमेशा लाता रहता हूँ। अपने चैनल पर मैं टूल्स का भी रिव्यू करता रहता हूँ और woodworking और फैब्रिकेशन का भी काम करता हूँ मैं, और उसका देता रहता हूँ मैं इसमें अपने चैनल पर। और पॉलिश और पेंट और जैसे भी होते हैं सारे टूल्स, किसी भी प्रकार के टूल्स की अगर आपको जानकारी चाहिए तो वो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं, मैं उसका रिव्यू करके आपको दे दूंगा फ्रेंड्स। पर फ्रेंड्स क्या होता है कि वीडियो बनाने में मेहनत बहुत ज़्यादा लगती है फ्रेंड्स, और इसमें समय भी लगता है, तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप वीडियो को शेयर ज़रूर कर दिया करें और लाइक भी कर दिया करें, क्योंकि उससे क्या है कि हमें भी थोड़ा सपोर्ट मिलता है। और फ्रेंड्स इसके साथ हमने एक गन भी परचेज़ की है और उस गन के बारे में मैं आपको जानकारी दूंगा कि वो हमने कितने की परचेज़ की है। तो चलिए देरी ना करते हुए इसको ओपन कर लेते हैं फटाफट से और देखते हैं इसके अंदर क्या-क्या हमें इसमें टूल्स मिलते हैं। ये गन को रख देते हैं साइड में और बॉक्स को कर लेते हैं ओपन। हमारा बॉक्स ओपन हो चुका है और हम मशीन को निकाल लेते हैं बाहर। ये आ गई हमारी मशीन जो कि एयर कंप्रेसर है और ये कुछ टूल्स बॉक्स में इसके साथ में आए हैं, जिसका कि अभी विस्तार से बताऊंगा मैं आपको कि क्या-क्या टूल्स इसके साथ में आते हैं। ये बॉक्स हो गया खाली, इसको साइड में रख देते हैं और ये सारा हमारा टूल्स है। इन सभी टूल्स को अलग-अलग कर देते हैं। और ये है फ्रेंड्स इसका user manual. User manual friends मुझे तो आज तक समझ में आया नहीं, क्योंकि मैंने कभी रीड ही नहीं किया। कुछ नया टूल्स होता है जो कि मैंने इस्तेमाल नहीं किया होता है तो उसका यूज़र मैनुअल मैं रीड करता हूँ थोड़ा बहुत, नहीं तो मैं इनको नहीं पढ़ता हूँ बिल्कुल भी। क्योंकि एक पहले भी मेरे पास कंप्रेसर है फिफ्टी लीटर का और सेम यही मॉडल है, लेकिन वो किसी दूसरी कंपनी का है।
तो मैं उसको तीन साल से इस्तेमाल कर रहा हूँ और फ्रेंड्स वो बहुत ही अच्छी मशीन निकली, क्योंकि तीन साल से लगातार उसको यूज़ करते हुए भी उसका अभी तक कोई भी पार्ट्स मैंने चेंज नहीं किया है फ्रेंड्स। तो इस मशीन को चलाने का, ऑपरेट करने का पुराना अनुभव है हमारा, तो यूज़र मैनुअल को मैं नहीं रीड करूँगा और हम देखेंगे इसके टूल्स। तो चलिए फ्रेंड्स, इसके टूल्स के बारे में मैं बताता हूँ आपको कि क्या-क्या टूल्स इसके साथ में आते हैं। ये हैं इसके दो टायर, और ये टायर बहुत ही अच्छी क्वालिटी के हैं, मुझे बहुत पसंद आए इसके टायर, क्योंकि जो पहले मशीन मैंने परचेज़ की थी उसके टायर की क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं थी, उसके ऊपर की जो रबर थी वो बहुत हल्की थी और प्लास्टिक भी इतना अच्छा नहीं था, उसका डिज़ाइन भी अच्छा नहीं लगा उस जो पुरानी मशीन थी ना उसके टायर्स का मुझे, लेकिन इसके जो टायर का डिज़ाइन है ना वो बहुत सुंदर है। तो ये थे हमारे कंप्रेसर के दो टायर जो कि इसके साथ में हमें मिल जाते हैं। और ये भी एक टूल्स है फ्रेंड्स, और ये क्या टूल्स है और ये कहाँ पर फिटिंग होता है, अगर आपको पता है तो आप कमेंट करके बताएँ, मैं इसके बारे में आपको बाद में बताऊँगा। इसको साइड में रख देते हैं। और ये हैं हमारे गुटके, इसको मैं गुटके बोलता हूँ जबकि ये नीचे लगते हैं, बफर होते हैं ये इसमें लगाने के लिए, लेकिन आदत पड़ी हुई है ना कि गुटके बोलने की, तभी लगते हैं। ये लगते हैं एक साइड दो टायर लगेंगे और आगे की साइड में दो बफर लगते हैं। ये बहुत अच्छी क्वालिटी की रबर है ये। और फ्रेंड्स इसमें रबर इसलिए दी जाती है नीचे क्योंकि ये इलेक्ट्रिक मशीन है और कभी भी कोई भी इसमें प्रॉब्लम हो सकती है, अर्थिंग वगैरह आ सकती है। अगर नीचे रबर, रबर के या प्लास्टिक का गुटके वगैरह टायर लगे रहते हैं तो उसमें अर्थिंग का जो ख़तरा होता है वो टल जाता है, अर्थिंग नहीं आती है, करंट लगने की जो डर होता है वो नहीं रहता है फ्रेंड्स। और एक ये टूल्स है, इसके बारे में भी आप ज़रूर बताना कि ये कहाँ पर फिटिंग होता है, अगर आप पहले से कोई मशीन यूज़ कर रहे हैं तो। मैं आपको इसके बारे में बाद में बताऊंगा कि ये क्या टूल्स है। वीडियो के लास्ट में बताऊंगा मैं आपको कि ये कहाँ पर लगाया जाता है। और ये हैं इसके दो बोल्ट जो कि टायर फिटिंग करने के लिए होते हैं, और दो बोल्ट आते हैं गुटके फिटिंग करने के लिए, और ये इनके नट्स हैं। चलिए फ्रेंड्स, मशीन के बारे में बात करते हैं, जो कि मैंने आपको बताया था कि ये टूल्स क्या है। तो ये है फ़िल्टर, ये एयर फ़िल्टर है। जो भी एयर हमारे टैंक में जाती है कंप्रेसर के, उसको ये फ़िल्टर करता है। और ये फिटिंग होता है यहाँ पर, जैसे कि आप देख रहे हैं ये इसके फिटिंग करने की जगह है। पहले वाली जो मशीन थी फ्रेंड्स उसमें ये प्लास्टिक का था, लेकिन इसमें ये मेटल का दिया हुआ है जो कि बहुत मजबूत भी है। और पहले वाली मशीन का जो था वो जल्दी टूट भी गया था।
क्या आपको पता था कि ये एयर फ़िल्टर यहाँ पर फिटिंग होता है? अगर आप पता था तो आप एक बार कमेंट ज़रूर करें। फ्रेंड्स, मैं फिर से आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप वीडियो को शेयर ज़रूर करते रहें, क्योंकि उससे मुझे बहुत सपोर्ट मिलता है। और चैनल पर अगर आप पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करते रहें। फ्रेंड्स, मशीन के वेट की अगर बात करें तो वेट है मशीन का लगभग 20 से 25 किलोग्राम के आसपास है। और ये जो टूल्स के बारे में मैंने आपको बताया था, ये जहाँ पर इसका ऑयल टैंक होता है उसके ऊपर फिटिंग करने के लिए ये ढक्कन है उसका, वहाँ पर हम इसको फिटिंग कर सकते हैं। यहाँ पर लगता है ये ऑयल का जो टैंकी होती है उसके ऊपर लगाया जाता है। और फ्रेंड्स, एक मिल जाता है हमें इसके साथ में ये बॉटल, और इस बॉटल में क्या है मैं आपको बताता हूँ। इसमें है कंप्रेसर का ऑयल, जो जैसे कि गाड़ियों में इंजन ऑयल इस्तेमाल होता है, इसमें भी ये ऑयल इस्तेमाल होता है। इसमें कंपनी ने ऑयल फिल करके भी दिया है और अलग से एक एक्स्ट्रा बॉटल भी दी है इसके साथ में, जो कि हम कभी भी उसको इस्तेमाल कर सकते हैं जब हमें ज़रूरत होगी। और इसके साथ में मिल जाती है हमें लगभग ये डेढ़ मीटर की कॉर्ड मिलती है इसके साथ। इससे बड़ी कॉर्ड जो है एयर कंप्रेसर में नहीं आती। और ये है इसका ऑन ऑफ का स्विच, ये इसका ऑन ऑफ का स्विच भी है और ऑटोमेटिक ऑन ऑफ भी है। ऑटोमेटिक ऑन ऑफ का मतलब है कि जब इसका टैंक में एयर फुल हो जाती है तो ये ऑटोमेटिक ऑफ हो जाता है फ्रेंड्स। और जब ये जैसे ही हम इससे काम करने लगते हैं, थोड़ा सा टैंक इसका खाली होता है, जितना खाली होता है ये फिर से रिस्टार्ट हो जाता है और इसको दोबारा से ऑन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती फ्रेंड्स। इसकी पावर की बात करें फ्रेंड्स तो ये इसकी पावर यहाँ पर मेंशन की गई है, ये 220 वोल्ट का है कंप्रेसर और इटली टेक एयर मार्शल की ब्रांडिंग है इसमें। और टैंक कैपेसिटी जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इसमें हमें 50 लीटर की टैंक कैपेसिटी मिल जाती है फ्रेंड्स।
और ये है इसका ऑयल टैंक, यहाँ से इसको लूज़ करेंगे हम, खोलेंगे और इसमें ऑयल ऐड कर देंगे जब भी इसमें ऑयल कम होगा, जब भी इसमें ऑयल की ज़रूरत पड़ेगी फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, जैसे कि कभी हम काम करते रहते हैं इससे तो हवा के साथ क्या है कि टैंक में पानी जमा हो जाता है, तो ये नीचे इन्होंने स्विच एक दिया हुआ है, इसको नट को लूज़ करेंगे और इसका पानी सारा बाहर कर देंगे। पानी को हमेशा कंप्रेसर से साफ़ करते रहना चाहिए क्योंकि उससे टैंक में जंक लगने का ख़तरा रहता है और टैंक उससे कमज़ोर हो जाता है फ्रेंड्स। आगे ये हैंडल दिया गया है इसको उठाने के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी हम फिटिंग करते हैं इसके टायर। टायर और बफर को हम इसके फिटिंग कर लेंगे, जैसे कि इसके साथ में फिटिंग दी हुई है, इसके बोल्ट और टायर यहाँ पर फिटिंग होते हैं फ्रेंड्स। मैं आपको दिखा देता हूँ फिटिंग करके। एक टायर को हम राइट और एक को लेफ़्ट लगा देंगे।
तो ये हमने इसके टायर और गुटके फिटिंग कर दिए हैं, ये आप देख लीजिए। ये है इसके गुटके जिस पे टिकता है जो मैंने दिखाया था, और ये है इसके टायर, और ये है गुटका और ये है दूसरा टायर। फ्रेंड, इसको जो कैरी करके लेके जाना होता है, इसको यहाँ से पकड़ के थोड़ा सा उठाएंगे आगे से और इसको इस तरह से लेके चल देंगे। जब रखना होगा तो इसको ऐसे रख देंगे। फ्रेंड्स, इसमें कंपनी चार टायर भी दे सकती थी, लेकिन चार टायर इसलिए नहीं दिए जाते हैं क्योंकि ये air compressor है। जब इसमें प्रेशर बढ़ता है हवा का तो ये इधर से उधर भागने लगता है, तो इसलिए जो है इसमें दो गुटके हैं ताकि ये अपनी जगह टिका रहे, और दो टायर हैं ताकि इसको इसको हैंडल से ऊपर थोड़ा सा ऊपर उठा के और इसको आगे पीछे कहीं भी लेके जा सकते हैं फ्रेंड्स। ये फ्रेंड्स इसका एयर ओवरफ्लो है, जैसे कि कभी टैंक में ज़्यादा एयर फुल हो जाती है। मान लीजिए कभी जैसे कि हमारा जो ऑटोमेटिक ऑन ऑफ सिस्टम इसमें लगा है, अगर वो कभी फेल हो जाता है तो ये तो चलता रह जाएगा, और जब ये चलता रह जाएगा तो कंप्रेसर में कैपेसिटी इसके टैंक की 50 लीटर है, जब उससे ज़्यादा हवा होगी तो क्या होगा कि ये ब्लास्ट होने का ख़तरा रहता है। तो ये जो ऑप्शन इसमें दिया गया है ये सेफ्टी के लिए है, जो भी यूज़र होगा इसका उसकी सेफ्टी के लिए है। जैसी टैंक फुल होगा तो ये यहाँ से एयर को बाहर पास कर देगा और इसको जो है ब्लास्ट होने से बचा लेगा फ्रेंड्स। एक बार इसका पूरा ओवरव्यू ले लेते हैं मशीन का हम कि ये दिखने में कैसी लगती है टायर फिटिंग होने के बाद। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, ये कुछ इस तरह की दिखती है। और फ्रेंड्स, ये सबसे अच्छी खासियत मशीन की यह है कि इसको आप कहीं भी कैरी करके लेके जा सकते हैं। ये स्पेशली साइड वर्क के लिए है और ये पोर्टेबल air compressor इसीलिए सक्सेस भी हुए हैं कि पहले जो देसी कंप्रेसर होते थे उनको उठाने में, उनको लाने ले जाने में ट्रांसपोर्ट कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा लग जाती थी, लेकिन इनको क्या है कि इनको आप आसानी से कहीं भी लेकर आ जा सकते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, मैं आपको पहले इस गन के बारे में जानकारी दे देता हूँ। ये गन हमने कल परचेज़ की थी और ये कितने की परचेज़ की थी इसके बारे में मैं बताऊँगा। पहले आप गन को देख लीजिए एक बार। ये कुछ इस तरह की दिखती है। ये पूरी मेटल की गन है और इसका जो लीटर है वो भी मेटल का ही है और ये काफ़ी भारी भी है, वेटेड भी काफ़ी है फ्रेंड्स। आइकॉन की इसमें ब्रांडिंग है। चलिए इसको प्लग इन कर देते हैं और इसको एक बार देख लेते हैं इस चला करके कि ये कैसा साउंड करता है। साउंड इसका बहुत ही ज़बरदस्त है फ्रेंड्स और ये मशीन चलने लगी है। इसका साउंड मैंने म्यूट कर दिया था क्योंकि आवाज़ बहुत तेज़ करती है ये। और ये देख लीजिए, इसका टैंकी टाइम देख लेते हैं कि ये कितने मिनट में टैंक इसका फुल हो जाता है फ्रेंड्स।
दो इसमें मीटर मिल जाते हैं हमें और दो ही इसमें गन के भी ऑप्शन मिलते हैं। दो पाइप लगा के दो गन इससे एक साथ हम ऑपरेट कर सकते हैं। वाइब्रेशन मशीन में नहीं है फ्रेंड्स, हल्का फुल्का वाइब्रेशन होता है क्योंकि ये हल्की मशीनें होती हैं, पोर्टेबल मशीन है तो थोड़ा बहुत वाइब्रेशन तो रहता ही है इनमें, लेकिन इतना ज़्यादा वाइब्रेशन भी नहीं है। और एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा कि अगर आप के पास ज़्यादा काम, हैवी काम रहता है तो आप सत्तर लीटर का टैंक भी ले सकते हैं इसका, इसमें सत्तर लीटर में भी आता है फ्रेंड्स। लगभग दो मिनट की इसकी टैंक फुल होने की टाइमिंग है फ्रेंड्स। तो ये थी आज की जानकारी हमारी आज के इस एयर कंप्रेसर के बारे में। आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ फ्रेंड्स। और अगर आप मशीन परचेज़ करना चाहते हैं एयर कंप्रेसर तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जा कर के अमेज़ोन से परचेज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। और जाते जाते आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं और बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें, वीडियो को लाइक शेयर भी ज़रूर कर दें फ्रेंड्स। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए।